आप देख रही महुआ खबर में हूँ आपके साथ काजल ठाकूर इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है और बड़ी खबरी आ है कि सक्षमता परिक्षा को लेकर लगतार विरोच चल रहा था कल सक्षमता परिक्षा का पहला दिन था और आज दूसरा दिन है और बड़ी जो खबर सामने आ रही है जो बड़ी खबर सामने आ रही है वो यह है कि जब शिक्षा पहुंचे परिक्षा देने के लिए वहां पर तो वहां पर question paper नहीं खुल रहा था क्योंकि परिक्षा online हो रही है जैसे ही question paper नहीं खुला उसके बास से उन अभ्यरतियों को वापस लोट आया जाने लगा एक एक करके सभी अभ्यरतियों को वापस लोटाया जा रहा हाला कि कारण अभी तक सामने नहीं आया है कि ऐसे कौन से कारण है जिसकी वज़े से परिक्षा पत्र जो की question paper है वो खुल नहीं पा रहा है और यह घटना दो जगा सामने आई है तो पटना में दूसरा भागलपुर में सामने आई है दो जगा ऐसी घटना हुए जहां पर सक्षंता परिक्षा देने के लिए पहुंचते हैं अभ्यरति लेकिन वहां पर question paper खुलता नहीं है जिसकी वज़े से अभ्यरतियों को वापस लोटाया जा रहा है और अभ्यरति उदास है इस व खराबी आवे जो की परिक्षा के समय आले थी क्योंकि बहुत महत्तपूर परिक्षा होती है जिसके लिए तैयारी की जाती है और सक्षंता परिक्षा को लेकर आप देखा ही है कि सरी के से शिक्षक लगा था सरघर्ष भी कर रहे थे सबकों तक यह नहीं आ रहा है लेकिन शिक्षक परिक्षा देने के लिए तो पहुंचते हैं लेकिन बिना परिक्षा दिये उनको वापस लोटना पड़ता है कुछ सक्रीकी खराबी हो सकती है कुछ भी हो सकता फिलहाल कारण सामने नहीं आ रहे हैं लेकिन आपको यह यहाँ पर समझा देते हैं सक्षरता परिक्षा को लेकर आपसे पहले कई बार विरोध हुआ ऑनलाइन परिक्षा को लेकर कई बार विरोध हुआ परिक्षा थी जो अभ्यारती है वो कह रहे थे कि हम ऑनलाइन परिक्षा नहीं दे सकते हैं उसको लेकर सरकुत तक उन्होंने प्रदर्शन किया था कल पह ऐसे बुलाखाते करना चाहते थे बहुत सारे रजक्रम सब्राइब को लेकर देखियं क कैसे मिलेगा क्योंकि उनुंप को लगता के लग Bowl कर रहे थे उसके अलवा तगाख सवाल इसंग को लेकर भी प्रडशन किया रहा था उसके बाद यह परिक्षा आयोचित की जाती है परिख्षा के एक दिर पहला तक बहुत जादा हंगामा हुआ था और कल पहला दिन हाला कि कल तो परिख्षा हो गए उसके बाद भी काई सवाल शिक्षकों की तरफ से उठाए गए थे कि बहुत जादा कठिद प्रश्ण पत्र आया था कुछ प्रश्ण तो ऐसे थे जिसके जवाब उन शिक्षकों से नहीं दिये जो रहे थे, बहुत कठिड प्रश्ट पत्र को बताया गया था, और आज का दूसरा दिन की प्रश्ट पत्र ही नहीं खुल पाया, जिसकी वज़े से लगातार सवाल उठ रहे हैं, आपका क्या कहना है, कॉमेंट करक कि बताया थाएगा